मोदी के अंडर करंट में छोटे बड़े नेता सब जीत गए। हेमा मालिनी फिर जीत गई, सनी देओल भी जीत गए, गौतम गंभीर भी जीत गए, रवि किशन भी जीत गए, यहां तक कि हंसराज हंस भी जीत गए। सब संसद जाएंगे, देश के मुद्दों पर चर्चा करेंगे, कानून बनाने में योगदान देंगे, लेकिन एक आदमी है जो घर पर ही छूट गया, नाम है Sambit Patra. Sambit Patra को ऐसा लग रहा होगा मानो घर के लोग मेला देखने गए हों और उन्हें घर पर अकेला छोड़ दिया हो। ओडिशा के पुरी संसदीय सीट से चुनाव लड़ने वाले Sambit Patra बीजेडी के उम्मीदवार से करीब 12,000 वोट से हार गए। हार का अंतर कम जरूर है, लेकिन दर्द उतना ही जितना बड़ी और छोटी हार का होता है। Sambit Patra की किस्मत ही शायद चुनावों में ठीक नहीं चलती, क्योंकि वो दूसरी बार चुनाव लड़े और दूसरी बार हारे। इससे पहले उन्होंने 2002 में दिल्ली के कश्मीरी गेट से पार्षद का चुनाव लड़ा था, वो भी चुनाव बीजेपी के टिकट पर लड़ा, लेकिन हार गए। 2002 की हार को Sambit Patra ने स्वीकार कर लिया होगा, क्योंकि उस वक्त न तो मोदी का मैजिक था न शाह की रणनीति। लेकिन इस हार ने Sambit Patra का दिल तोड़ दिया है, उनका संसद जाने का सपना चकनाचूर कर दिया है। अब Sambit Patra फिर से आपको टीवी पर डिबेट करते नजर आएंगे, लेकिन बार बार यही सोचेंगे, काश मैं भी सांसद बन पाता।
वीडियो पसंद आया है तो लाइक करिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए और अगर आपके मन में कोई क्वेश्चन है तो आप नीचे comment करके।